जांजगीर में महिला और बाल विकास विभाग द्वारा रायपुर एम्स और यूनिसेफ के सहयोग से एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कुपोषण की समस्या पर प्रभावी रोकथाम के विषय पर आयोजित इस कार्यक्रम में विशेषज्ञों ने कुपोषित बच्चों की पहचान के संबंध में जानकारियाँ दी। साथ ही उन्होंने कुपोषण से बचने के उपायों की भी चर्चा की। कार्यक्रम में कलेक्टर आकाश छिकारा ने कहा कि गंभीर कुपोषित बच्चों की पहचान कर उन्हें पुनर्वास केंद्र भेजने की व्यवस्था की जाए। यहाँ लगातार उन्हें पौष्टिक भोजन और विटामिन युक्त आहार देकर उन्हें कुपोषण से मुक्त कराया जाए। कार्यक्रम में महिला और बाल विकास अधिकारी अनिता अग्रवाल ने बताया कि इस कार्यक्रम में कुपोषण से बचाव के बारे में प्रतिभागियों को सभी तकनीकी जानकारियाँ दी गई है ताकि वे अपने क्षेत्र में कुपोषण की समस्या को दूर करने का अभियान सफलतापूर्वक चला सके।
सबने मिलके आज बहुत अच्छी यहाँ पे ट्रेनिंग दी और लाइव दिखाया कि बच्चों की हाइट कैसे लेनी है, वजन कैसे लेना है, स्टंटिंग बच्चे जो बौनापन है, बौनापन भी कुपोषण में आता है, ये सब की जानकारी सभी सुपरवाइजर्स को दी गई है। और इसमें सभी सुपरवाइजर्स को निर्देशित किया गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को भी ये प्रशिक्षण प्रदान करें और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता फिर इन बच्चों को अच्छे से चिन्हांकित कर पाएँगी और हमारे ज़िले का कुपोषण का प्रतिशत क्या है यह भी पता चलेगा और उन कुपोषित बच्चों को हम अलग से आइडेंटिफाई करके जो सैम बच्चे हैं उनको अलग से आइडेंटिफाई करके उनका चिन्हांकन करके अच्छे से उनकी केयर कर पाएँगे मुख्यमंत्री बाल संदर्भ योजना और जितने भी पोषण अभियान हैं उनके माध्यम से।
इस कार्यक्रम में पर्यवेक्षकों और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को भी प्रशिक्षण दिया गया। साथ ही उन्हें अपने क्षेत्र में कुपोषित बच्चों की पहचान कर इस समस्या से मुक्त करने के लिए आवश्यक पहल करने के निर्देश दिए गए।